नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। दोस्तों आज super TET super TET का जो सिलेबस है सामाजिक विज्ञान का, उसका पहला जो टॉपिक है पृथ्वी की संरचना, जो कि सामाजिक अध्ययन से है, तो उसके क्वेश्चंस के माध्यम से मैं आपको समझाऊंगा। तो पहला क्वेश्चन है दोस्तों आपके सामने है, पृथ्वी की आंतरिक संरचना के संबंध में सर्वाधिक महत्वपूर्ण जानकारी का स्रोत क्या है? तो आप लोग भी आंसर दीजिए और कमेंट बॉक्स में बताइए। अप्राकृतिक साधन, भूकंप विज्ञान, ज्वालामुखी क्रिया, प्लेट विवर्तनिकी। तो दोस्तों होता क्या है, जैसा कि मैंने आपको चैप्टर में भी बताया था, जैसे हमारी ये पृथ्वी है, तो पृथ्वी में जैसे कि ऊपर यहाँ से ज्वालामुखी निकलना शुरू हुआ, या फिर कोई और ऐसी प्रक्रिया हुई जैसे कि भूकंप, भूकंप आता है तो पृथ्वी के अंदर से ही कोई हलचल होती है। तो जैसा कि बताया था कि पृथ्वी की जो आंतरिक संरचना है उसके बारे में जानने की इच्छा या जानकारी मिलने का जो एक स्रोत है वो सब तरीके क्या हैं। जब मनुष्य को ये लगा कि पृथ्वी के अंदर आखिर क्या हो रहा है, जैसे ज्वालामुखी जब होता है, निकलता है, तो वहाँ से लावा निकलता है, तो लावा निकलता है तो लोगों के मन में ये ख्याल भी गया कि ये लावा कहाँ पर है, आखिर कैसे क्या है। फिर धीरे धीरे इन सब चीज़ों का जब अध्ययन किया गया तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि दुर्बलता मंडल जो कि ज्वालामुखी का स्रोत है, जहाँ पर लावा रहता है, तो इस तरीके से धीरे धीरे मालूम चला। तो अगर हम बात करें, जैसे कि यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा भी गया है कि पृथ्वी के अंदर जो संरचना है उसके बारे में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण जानकारी इन कौन से स्रोत से मिल रही है। अगर देखा जाए तो इन सभी से कुछ ना कुछ जानकारी मिलती है, लेकिन उनमें से सबसे अधिक या सबसे महत्वपूर्ण जानकारी कौन सा स्रोत हमें देता है, तो वो आपका क्या रहेगा इसमें ऑप्शन, वो है ऑप्शन नंबर बी, भूकंप विज्ञान। पृथ्वी की आंतरिक संरचना के संबंध में सबसे महत्वपूर्ण, अधिक ज़्यादा महत्वपूर्ण जानकारी का स्रोत है भूकंप विज्ञान। तो पहले का ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो है, भूगर्भ में तापमान वृद्धि का कारण क्या है? आपने चैप्टर के दौरान पढ़ा होगा कि जैसे जैसे हम लोग सतह से अंदर की तरफ जाते हैं, केंद्र की तरफ जाते हैं ज़मीन में, तो टेम्परेचर बढ़ता जाता है। कितना बढ़ता है वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे, ऑलरेडी पता है आपको। तो इसमें यही पूछा गया है कि भूगर्भ, ज़मीन के अंदर गर्भ में जाने पर जो तापमान में वृद्धि होती है उसका कारण क्या है? दबाव बढ़ जाता है, या फिर जो रेडियो एक्टिव पदार्थ हैं उनका विखंडन होता है, या फिर दोनों ही विकल्प सही है, या इनमें से कोई नहीं है। क्वेश्चन नंबर दो आप अच्छे से समझिए। तो क्वेश्चन नंबर दो के अनुसार अगर पृथ्वी के अंदर भूगर्भ में जब हम जाएंगे तो तापमान की वृद्धि का कारण ये दोनों ही हैं, दबाव भी बढ़ता है और जो रेडियो सक्रिय पदार्थ हैं उनका विखंडन भी होना शुरू हो जाता है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो गया? Option number sorry option number C सही हो गया इसका। जिन लोगों ने सी ऑप्शन चूज किया है उनका यह आंसर सही है।
अगला है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन भी आप पढ़ लीजिए। क्वेश्चन नंबर तीन है कि धरातल से भूगर्भ की ओर जाने पर गहराई के साथ तापमान वृद्धि की दर क्या है। ये मैंने अभी आपको इसीलिए नहीं बताया था जब मैं आपको ये फिगर बता के बता रहा था कि पृथ्वी के अंदर सतह से लेकर के केंद्र की तरफ जब जाते हैं तो धीरे धीरे करके टेम्परेचर बढ़ता है, लेकिन मैंने तब नहीं बताया था कि कितना कितना बढ़ता है। क्यों? क्योंकि ये क्वेश्चन आने वाला था। अभी आप बताइए जो तापमान है वो बढ़ता है, वृद्धि तो होती है, ये चीज़ तो कंफर्म है, लेकिन उसकी दर क्या है। एक सौ पैंसठ मीटर अंदर जाने पर एक डिग्री सेल्सियस, या फिर एक सौ पैंसठ फीट अंदर जाने पर एक डिग्री सेल्सियस, या फिर बत्तीस मीटर जाने पर एक डिग्री सेल्सियस, या बत्तीस फीट जाने पर एक डिग्री सेल्सियस। यहाँ पर मीटर और फीट और सही कैलकुलेशन की आपको ज़रूरत है। तो इसमें भी आपका जो ऑप्शन होगा वो होगा सी सही होगा। कैसे? इसमें क्या होता है, सतह से केंद्र की तरफ आप जाएंगे बत्तीस मीटर, तो जाने पर आपका एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ जाएगा। इस तरीके से, सॉरी यहाँ पर बत्तीस मीटर जाने पर एक डिग्री सेल्सियस बढ़ता है, तो एक डिग्री सेल्सियस प्रति बत्तीस metre, option number C answer सही होगा। अब चलें क्वेश्चन नंबर चार की तरफ। क्वेश्चन नंबर चार आपके सामने है, देखिए पृथ्वी ग्रह की संरचना में प्रावार, प्रावार अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो ये तो समझ में आ रहा होगा, मेंटल के नीचे कोर या फिर क्रोड निम्नलिखित में से किस से बना है। कहने का मतलब है ऊपर वाली बात आप भूल भी जाएं अगर इस चीज़ को, यहाँ पर बस इतना याद रखिए कि जो पृथ्वी का एक जो पार्ट है अंदर संरचना में कोर, वो किस से बना है, एल्यूमिनियम, क्रोमियम, लोह और सिलिकॉन। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था, अगर हम बात करें किसके आधार पर, पृथ्वी को जो आंतरिक संरचना जब हम पढ़ेंगे तो दो आधार पर पृथ्वी को बांटते हैं कि एक तो होता है रासायनिक संगठन और एक होता है जिसमें कि जैसे भूकंपीय लहरों के व्यवहार के आधार पर। तो रासायनिक संगठन के आधार पर हमने तीन स्तर में बांटा था इसको। पहला तो था सियाल, सिलिका और एल्यूमिनियम। दूसरा था सीमा, उसमें क्या था, सिलिका और मैग्नीशियम। और तीसरा क्या था, निफे, निकिल और फेरस, यानी कि सॉरी फेरम ये होता है लोहा, निकिल और लोहा। तो अभी आपको बताना है, अब आप साफ साफ देख लीजिए, ये तो एरिया था जो ऊपर का एरिया था, ठीक है, और ये एरिया था बीच का एरिया था, ये एरिया था केंद्र के पास का एरिया। तो इस एरिया की बात हो रही है जो कि कोर है, इनर कोर और आउटर कोर होती है दो। तो यहाँ पर पूछा गया है कि जो कोर है वो निम्न में से किस एक से बना है, aluminium, N I F A, nickel और लोहा में नहीं है, क्रोमियम नहीं है, सिलिकॉन नहीं है, बचा कौन सा, तो ये होगा आपका सही आंसर, वो है लोहा। तो आपका सही आंसर क्या हो गया, लोहा, ऑप्शन नंबर सी आपका हो गया एकदम करेक्ट आंसर।
कोई भी अगर आपको डाउट होता है इस क्वेश्चन में तो आप पूछ सकते हैं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है लोहा वाला, क्योंकि यहाँ पर सबसे मेन चीज़ क्रोड के बारे में पूछा है। अगर आपको ये याद रहेंगे सियाल सीमा निफे तो आप इसका आंसर बड़े आराम से दे लेंगे। अभी चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पाँच में सेम चीज़ें आ गई हैं आपके सामने जो मैंने आपको बताई थी अभी अभी। सियाल, सीमा और निफे के रूप में भूगर्भ का विभाजन किसके द्वारा किया गया है? भूगर्भ मतलब पृथ्वी के अंदर का भाग, सतह को छोड़ दिया जाए तो जो विभाजन किया है जो रासायनिक संगठन के आधार पर, ये कौन से वैज्ञानिक ने इसका जो प्रतिपादन किया था? बेन डरग्रेट, डेली, होम्स और स्वेस। इस चीज़ को आपको याद करना होगा, इसे आप समझ के नहीं याद करके कर सकते हैं या फिर इनकी पूरी स्टोरी पढ़ के। तो क्वेश्चन नंबर पाँच में ऑप्शन नंबर डी सही है, स्वेस। स्वेस ने ही ये जो दिया था जो फार्मूला कि सियाल, सीमा और निफे के रूप में इसका विभाजन किया था। कौन सा ऑप्शन सही हो गया आपका? Option number D. अभी चलिए क्वेश्चन नंबर छः के पास। क्वेश्चन नंबर छः फिर से उसी टाइप का है। पृथ्वी की आंतरिक संरचना के अनुसार भूगर्भ का विभाजन भूपटल, मेंटल और कोर में किया गया है। यह विभाजन किसका है? पहले वाला क्वेश्चन क्या था जिसमें सियाल, सीमा और निफे यानी कि रासायनिक संगठन वाला जो फॉर्मूला किसने दिया था वो तो आपने बता दिया, स्वेस ने। अब यहाँ पर जो है जो कि भूकंपीय तरंगों वाले व्यवहार की वजह से बताया था, तो इसमें आपको बताना है कि इसमें किसने दिया था, होम्स, जेफरीज, डेली और ग्राट। तो इसका भी आंसर आपका डी सही होगा, वो है ग्राट। तो आगे याद रखिए आप, स्वेस ने बोला था सियाल, सीमा और निफे वाला, और ये जो है भूपटल, मेंटल और कोर, ये वाला जो फॉर्मूला दिया था ये दिया था ग्राट ने। क्वेश्चन नंबर सात अभी देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सात क्या है दोस्तों? पृथ्वी के केंद्र में पाया जाने वाला चुंबकीय पदार्थ क्या है? तो पृथ्वी के केंद्र में कौन से कौन से पदार्थ पाए जाते हैं पहले ये देखिए, उसके बाद आपको आइडिया हो जाएगा कि कौन सा चुंबकीय पदार्थ पृथ्वी के केंद्र में पाया जाता है। पृथ्वी के केंद्र में, केंद्र से एक बार फिर से फिगर को देखेंगे तो आप समझ जाएंगे, अभी अभी मैंने समझाया था। ये जो पृथ्वी गोल है, जैसे गोलाकार टाइप में है, यहाँ पर ये हो गया पृथ्वी का केंद्र। तो यहाँ से यहाँ तक जब हम जाते हैं तो ये जो केंद्र एरिया है, तो जैसा कि मैंने आपको बताया था, अगर हम रासायनिक संगठन के आधार पर बांटेंगे तो यहाँ पर मान लीजिए ऊपर का पार्ट हो जाता है सियाल, उसके बीच नीचे का पार्ट होता है सीमा जिसमें सिलिका और मैग्नीशियम, और यहाँ का जो पार्ट होता है वो है निफे, निकिल और लोहा। अब यहाँ पर आप लोहा देखिए कहीं है नहीं, बचा है आपके निकल। तो जो पार्ट होगा वही चुंबकीय में आएगा। अगर आपको नहीं भी पता ये चुंबकीय गुण है इसमें, लेकिन जो पार्ट है वही चुंबकीय में आएगा, तो इसीलिए इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाता है, वो है निकिल। आप समझ गए अच्छे से। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ थोड़ा सा हटके है, बहुत देर हो गया रासायनिक बातें।
अभी यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आठ है, किसी का गलत नहीं होना चाहिए। स्थल मंडल शब्द किससे संबंध रखता है? स्थल मंडल के बारे में आपको बता दूं एक बार, जैसे कि जब पृथ्वी का जो चित्र दिखाया गया था बंटवारे में, जो मैंने बताया था, तो ऊपर का जो एरिया था वो था भूपर्पटी एरिया, उसके बाद नीचे का एरिया क्या था? मेंटल, और उसके बाद क्या थे आगे के एरिया थे, मेंटल के बाद कोर था। तो इसी में मैंने आपको बताया था स्थल मंडल के बारे में कि स्थल मंडल आखिर क्या है। तो इसीलिए इसमें पूछा भी गया है कि पृथ्वी का आंतरिक क्षेत्र है, पृथ्वी का पटल है, पादप और जंतु हैं, या इनमें से कोई नहीं है। तो अभी आपको बताना है कि आखिर स्थल मंडल क्या है। तो जो स्थल मंडल जो एरिया है उसमें क्या आ जाता है, एक तो आ जाता है भूपर्पटी, ऊपर का एरिया जो, और उसके बाद जो नीचे का आता है जो ऊपरी जो मेंटल है, इन दोनों को मिलाकर के बनता था स्थल मंडल। अब यहाँ इस ऑप्शन में देखिए, अगर पृथ्वी का आंतरिक क्षेत्र बोलेंगे तो ओनली अंदर अंदर का एरिया होना चाहिए, इसीलिए इसे आंतरिक क्षेत्र नहीं बोल सकते हैं। जंतु या प्राणी या पादप है ही नहीं, इनमें से कोई नहीं है, ये आगे देखेंगे। ऑप्शन नंबर बी पर विचार कीजिए, पृथ्वी का पटल या भूपृष्ठ। तो पृथ्वी का जो ऊपर का एरिया और ऊपरी मेंटल, इसको मिला करके होता है स्थल मंडल, इसीलिए इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। तो ये वाला ऑप्शन भी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आठ आपके क्लियर हो गया होगा। स्थल मंडल की परिभाषा यही है, दुर्बलता मंडल स्थल मंडल थोड़ा अंतर है। अभी देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन, पृथ्वी की तीन संकेंद्रीय परतों में ऊपर से दूसरी परत का नाम क्या है? अगर हम बात कर रहे हैं रासायनिक संगठन के आधार पर, क्योंकि यहाँ पर यही ऑप्शन दिए गए हैं, तो ऊपर से दूसरी परत, ऊपर से दूसरी परत कह लो या नीचे से, अगर मान लीजिए तीन परतें हैं, तीन संकेंद्रीय, संकेंद्रीय का मतलब क्या होता है, जैसे कि ये है पृथ्वी, तो जो ऊपर का ये एरिया है, अगर ये हो गया है सियाल, तो इसका केंद्र क्या है, ये रहा। उसके बाद का जो दूसरी परत है वो है सीमा, पूरी पृथ्वी पर सेम है ना, इसका भी यही केंद्र रहेगा, और ये हो गई है निफे। अब ये तो बात होगी संकेंद्री के बारे में, मैंने आपको बता दी कि तीनों का एक ही केंद्र है। अभी परत क्या है, <clears throat> तो सियाल सीमा, अब ये तीन परतें हैं, सीरियल वाइज ही हैं यहाँ पे लिखी हुई हैं। तो नी ऊपर से दूसरी मान लो तो भी सीमा है, नीचे से दूसरी मान लो तो भी सीमा है, यानी कि बीच वाली ही दूसरे नंबर की आएगी। तो इसमें क्या लिखा है, संकेंद्री इसलिए जोड़ दिया गया है जिससे कि थोड़ा सा इसमें थोड़ा दिमाग लगाना पड़े। तीन संकेंद्री परतों में ऊपर से दूसरी परत, तो ऊपर से दूसरी परत हो गई आपकी सीमा, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो गया। तो इस तरीके से आप अब समझ गए होंगे तीनों परत के बारे में, रासायनिक संगठन और भूकंपीय व्यवहार के बारे में, सभी तरीके से आपको मैंने समझा दिया। स्थल मंडल, दुर्बलता मंडल, कोर, सब कुछ आप समझ गए। अभी इसके बाद का जो अगला जो चैप्टर है वो हम पढ़ेंगे दोस्तों नदियाँ।
नदियों में हम कवर करेंगे एक तो भारत की नदियाँ और उसके बाद विश्व की नदियाँ। नदियों की लंबाई क्या है, इनका निकलने का उद्गम स्थल क्या है और ये कौन से कौन से राज्य में, कौन से कौन से देशों में बह रही हैं, ये सब बातें हम लोग कवर करेंगे। कोशिश करेंगे कि मैप के सहारे से आपको अच्छे से बताऊं, क्वेश्चन आंसर भी करेंगे, तो आप लोग बने रहिए। और ये super tet का जो पहला टॉपिक है अभी कंप्लीट होता है, super tet पर्यावरण एवं सामाजिक अध्ययन। इसके बाद के टॉपिक भी हम ऐसे ही कवर करेंगे। आप लोग तैयारी करते रहिए। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद दोस्तों।